Good evening everyone. आज का हमारा टॉपिक होगा Ramon Magsaysay Award 2021। ठीक है, एक्चुअली ये Ramon Magsaysay है, थोड़ा सा कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, R A M O N हो, Ramon Magsaysay Award 2021। ठीक है, देखो ऐसा है कि 2019 और 2020, सबसे पहले एक छोटा सा पॉइंट हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, और पॉइंट ये है कि जो Ramon Magsaysay Award है 2021 का, वो तो अभी मिला नहीं है, अभी सिर्फ अनाउंस हुआ है, ये मिलना अभी बाकी है। इसका कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको अभी दे दूंगा। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, आपके जो CLAT 2021 का जो पेपर हुआ और 2020 का पेपर हुआ, तो थोड़ा सा हमें थोड़ा सा दो मिनट के लिए एनालाइज करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग अगर हम आगे बढ़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा हमारे समझने के लिए। सबसे पहली बात ये कि 2020 का current affairs का जो क्वेश्चंस था उसमें सिर्फ current affairs थे, ठीक है, बट 2021 2021 में इस ईयर जो CLAT के पेपर्स में क्वेश्चन पूछे गए current affairs से, उसमें कुछ ऐसे अजीबोगरीब क्वेश्चंस थे जो नॉर्मली आप सॉल्व नहीं कर सकते थे, तो नॉर्मली, ठीक है, जो CLAT का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग। बट मैं कोशिश करूंगा इस ईयर कि जितने भी क्वेश्चंस आपसे 2021 में बैकग्राउंड से पूछे गए, मैं कोशिश करूंगा कि वो सारे, यानी कि उस टाइप के क्वेश्चन और टॉपिक आपके साथ कवर हो जाए। ठीक है, हम लोगों को आगे कैसे बढ़ना है, सबसे पहली बात ये आगे बढ़ने के लिए कि आप लोगों को current affairs में सिर्फ उस टॉपिक को उठाना है जहां से अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जो मोस्ट हाईलाइटेड टॉपिक हो, पहली बात। दूसरी बात ये कि उसमें से आपको बैकग्राउंड पे, यानी कि उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे स्पेशल फोकस करना है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताता हूं कि अभी मैं Ramon Magsaysay Award 2021 cover कर रहा हूं, तो मुझे इसके बैकग्राउंड भी देखना पड़ेगा कि ये अवार्ड कब स्टार्ट हुआ, ये कैसे स्टार्ट हुआ, किसने स्टार्ट करा, ये सारे हिस्ट्री मुझे देखने पड़ेंगे। ठीक है, और इसके अलावा हमें 2021 के जो रिसिपेंट हैं उनका नाम तो हम जानेंगे, उनका बैकग्राउंड जानेंगे। ठीक है, और इसके अलावा 2020, 2019 ये सारे जो बैकग्राउंड है वो सब भी हमें उसके इंफॉर्मेशन भी कलेक्ट करने पड़ेंगे, तभी आप CLAT का जो न्यू पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए उसी के अकॉर्डिंग हम लोग करेंगे आज से। ये मैंने आपको बता दिया, आगे सारे क्लासेज बिल्कुल कंटिन्यू होते रहेंगे, अब इन सारी चीज़ों की जरूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी। ठीक है, चलिए most important Ramon Magsaysay Award, Ramon sorry Ramon Magsaysay Award 2021 ये न्यूज में क्यों है? अभी Magsaysay Ramon Magsaysay Award Foundation ने इसको रिसेंटली अनाउंस किया कि भाई Ramon Magsaysay Award 2021 पांच लोगों को दिया जाएगा। ठीक है, टोटल कितने? फाइव पीपल को ये कन्फर करे जाएंगे।
उनको कन्फर किया जाएगा जो खुद की परवाह किए बिना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन करते हैं पॉवर्टी और डेवलपमेंट के एराडिकेशन में, ठीक है, स्पेशली इन साउथ एशिया, ठीक है, सॉरी स्पेशली इन एशिया, ठीक है, जो एशियन सोसाइटी में जो डेवलपमेंट और पॉवर्टी का एराडिकेशन है उसके मेन कंट्रीब्यूशन उस, उसी को मेजर करा जाएगा, ठीक है। 28 नवंबर को इस ईयर 2021 का ये Ramon Magsaysay Award 28 नवंबर को कन्फर किया जाएगा, लेकिन अनाउंसमेंट अभी ही हो चुका है। ओके, Ramon Magsaysay Award ये एनुअली प्रेजेंट किया जाता है, इसे एशिया का नोबेल प्राइज भी बोला जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, अभी 2021 के अवार्ड प्रेजेंट करे जाने हैं, किया जाना है, कन्फर्म किया जाना है, लेकिन इससे पहले 2020 के जो अवार्ड थे 2020 के, उसे कैंसिल कर दिया गया था, ठीक है, लास्ट ईयर 2020 के अवार्ड को कैंसिल कर दिया गया था ड्यू टू कोविड-19 पैंडेमिक, ठीक है। इस अवार्ड को मनीला बेस्ड एक फाउंडेशन है उसके द्वारा दिया जाता है, और इसी ने ये स्टेटमेंट इशू करा था कि भाई 2020 का जो Ramon Magsaysay Award है वो कैंसिल करा जा रहा है और 2021 का अब दिया जाएगा, ठीक है। अभी रिसेंटली, अभी मैं एक नाम बता देता हूं कि बांग्लादेश के वैक्सीन साइंटिस्ट हैं डॉक्टर फिरदौसी कादरी। ये पांच जो रिसिपेंट हैं यानी कि फाइव विनर्स हैं Ramon Magsaysay Award 2021 के, उसमें से एक नाम ये भी है, ठीक है, इनको भी दिया जाना है। ये कौन है? बांग्लादेश के वैक्सीन साइंटिस्ट हैं डॉक्टर फिरदौसी कादरी। ओके, ये 2021 में सिक्सटी थर्ड Ramon Magsaysay Award है, ठीक है, ठीक है, जो थर्टी फर्स्ट अगस्त अभी रिसेंटली दो दिन पहले ये अनाउंस करा गया है विनर का नाम, और ये तिरसठवां Ramon Magsaysay Award है, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, सिक्सटी थर्ड Ramon Magsaysay Award, ठीक है। और भी लोग हैं, टोटल फाइव पीपल को कन्फर किया जाना है, वो पांचों के बारे में कंप्लीट डिटेल में अब आप लोगों को बता देता हूं। जैसा कि मैंने आपको पहले अभी बताया, डॉक्टर फिरदौसी कादरी ये बांग्लादेश के एक वैक्सीन साइंटिस्ट हैं, ठीक है, इनको Ramon Magsaysay Award 2021 के लिए सिलेक्ट किया गया। Actually doctor Firdausi Qadri is a senior scientist at the mucosal immunology and vaccinology unit at the Infectious Disease Division of International Center for Diarrheal Disease and Research, Bangladesh. ठीक है, इनको इनके वैक्सीन डेवलपमेंट के कमिटमेंट के लिए इनको सेलेक्ट किया गया, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन का जो सारा का सारा प्रॉब्लम है उसमें जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट या जो भी सबसे इंपॉर्टेंट वर्क करेगा, चाहे वो नोबेल से रिलेटेड कोई प्राइजेस हो वो भी दिया जा सकता है, ऐसे वो पीस के लिए दिया जाता है, बट अगर इसमें भी अगर कोई बहुत ही अच्छा वर्क करे तो वो भी पीस का ही मैटर होगा, ठीक है, उसमें भी दिया जा सकता है, या और भी बहुत सारे अवार्ड हैं जो दिए जा सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा इसमें नजर बना के रखना पड़ेगा, ठीक है। ये थे डॉक्टर फिरदौसी कादरी। सेकेंड अवार्ड मिला मुहम्मद अमजद साकिब को, ठीक है, ये पाकिस्तान के माइक्रो फाइनेंस पायनियर हैं, यानी कि ये एक तरह के बिजनेस टाइकून हैं, ठीक है, जो माइक्रो फाइनेंस में डील करते हैं, ठीक है। इनको दिया गया outstanding efforts in restoring human dignity, alleviating poverty and helping over 3 million families to come out of poverty through zero interest lending model, ठीक है, यानी कि जीरो इंटरेस्ट रेट पे बहुत सारे 3 मिलियन फैमिलीज को हेल्प किया इन्होंने पॉवर्टी से बाहर आने के लिए, ठीक है। और इनका मेन एजेंडा या मेन था कि जीरो इंटरेस्ट पे लोन दिया जाए ताकि वो अलग-अलग तरीके से वर्क कर सके और अपने पॉवर्टी को एलिमिनेट कर सके, ठीक है। तो ये थे डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब, ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं और ये माइक्रो फाइनेंस पायनियर यानी कि माइक्रो फाइनेंस में डील करते थे, ठीक है, और इसीलिए इनको दिया गया रोम, Ramon Magsaysay Award 2021, ठीक है। थर्ड पर्सन है रॉबर्टो बैलोन, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा दिखने वाले ये पर्सन है, ये एक्चुअली एक इन्वायरमेंटलिस्ट है, ठीक है, ये फिलिपिनो फिशर और कम्युनिटी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं। नाम क्या है? रॉबर्टो बैलोन। आप लोगों को मैं बार-बार बोल रहा हूं, अगर CLAT 2022 में अच्छे मार्क्स लाने हैं, जो भी चीज़ें मैं बताऊं उसको बिल्कुल अपने माइंड में अच्छे से बिठा लीजिए। इसका नोट्स मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा ऐप पे, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अभी फिलहाल इसे अच्छे से सुन लीजिए, सुनेंगे तो बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगा याद रखने में। बाद में जब आप नोट्स को रिवाइज करेंगे टाइम टाइम पे तो फिर वो आपके माइंड में रह जाएगा, क्योंकि 2021 का जो क्वेश्चन पेपर था आप याद करिए, उसमें से जो आपका गांधी पीस प्राइज वाला टॉपिक था उसमें से पूछा गया था बहुत ही डीप क्वेश्चन, ठीक है। तो ये सारे इन लोगों के बारे में भी थोड़ा सा आपको जानकारी रखनी पड़ेगी कि क्यों दिया गया, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। आप CLAT कंसोर्शियम पे बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते हैं कि आपको बहुत आसान क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। CLAT इक्वल टू यूपीएससी, उसी के अकॉर्डिंग आपको सोचना है, खासकर current affairs में, ठीक है। चलिए, रोबर्टो बैलोन को दिया गया फिलिपिनो फिशर, ये फिलिपिनो फिशर और कम्युनिटी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, इनको दिया गया किस लिए? इनको दिया गया नेचुरल रिसोर्स के कंजर्वेशन के लिए। कहाँ पे?
सिवगी बे में सिवगी ह्यूमैनिटेरियन वर्क के डेडिकेशन के लिए इनको Ramon Magsaysay Award 2021 के लिए सेलेक्ट किया गया। ठीक है, ये मेनली क्या करते हैं कि जो रिफ्यूजीज होते हैं, स्पेशली रिफ्यूजी, ठीक है, ऐसा नहीं है अभी जो आपके माइंड में आ रहा होगा अफगानिस्तानी रिफ्यूजी, आपके माइंड में आ रहा होगा म्यांमार रिफ्यूजी, ठीक है, तो सिर्फ यही नहीं, आपको पता होना चाहिए यूएस में भी रिफ्यूजी की बहुत बड़ी समस्या है। यूएस के बॉर्डर पे जो उसके नाइबरिंग स्टेट हैं, ठीक है, नाइबरिंग कंट्रीज हैं, वहाँ से रिफ्यूजी का जो मैटर वो बहुत बड़ा है वहाँ पे भी, यूएस के लिए भी, ठीक है, तो वहाँ पे भी ये सारे मैटर को सॉल्व करने के लिए, ये इसमें बहुत ही अच्छा वर्क करने के लिए डॉक्टर स्टीवन विंसी को दिया गया है या दिया जाना है Ramon Magsaysay Award 2021। ठीक है, इनके बारे में एडिशनली समझ लीजिए, ये सी एफ एस I के ये फाउंडर भी हैं, ये फाउंडर हैं community and family services international, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है इनके द्वारा बनाया गया जिसके ये फाउंडर हैं। ठीक है, और ये अपने कंट्री से बाहर, यानी कि यूएस में तो ये वर्क करते ही हैं, यूएस से बाहर काम करने के लिए ये फाउंडेशन इन्होंने एस्टैब्लिश करा था और इसी के द्वारा, इसी के थ्रू ये वर्क करते हैं। ओके, चलिए, ये लगभग 40 सालों से ये अलग-अलग कंट्रीज में ये काम कर रहे हैं। ठीक है, और एशिया के डिफिकल्ट इन्वायरमेंट में भी इन्होंने बहुत ही अच्छा वर्क किया है, जिसके लिए Ramon Magsaysay Award 2021 दिया जाना है। ओके, क्लियर। चलिए, Ramon Magsaysay Award 2021 में एक ऑर्गेनाइजेशन को भी दिया गया, वॉच डॉग। ठीक है, वॉच डॉग ये, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, डॉक्यूमेंट्री मेकर, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो डॉक्यूमेंट्री बनाती है अलग अलग चीज़ों पे। ठीक है, एक इंडिपेंडेंट मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है जिसके लिए इसे दिया गया, और ये इंडोनेशिया का है। ठीक है, ये कहाँ की कंपनी है? ठीक है, ये इंडोनेशिया की कंपनी है। ठीक है, जिसको दिया गया है इन्वेस्टिगेटिंग, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के लिए। ठीक है, और आपको याद होगा इसी टाइप के जर्नलिज्म में 2019 में रवीश कुमार को दिया गया था यही Ramon Magsaysay Award 2019 के लिए। ठीक है, तो ये थे। अब हम लोग इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा जानते हैं, ठीक है, कि Ramon Magsaysay Award है क्या। 1957 में इस Ramon Magsaysay Award को एस्टैब्लिश करा गया था, यानी कि 1957 से ये स्टार्ट हुआ। ठीक है, ये एनुअल अवार्ड है। फिलीपींस के थर्ड प्रेसिडेंट Ramon Magsaysay के नाम पे या उनकी याद में इस अवार्ड को स्टार्ट किया गया था।
हर साल चाहे वो कोई इंडिविजुअल्स हो या ऑर्गेनाइजेशंस हो, ठीक है, जो इंडिया में, सॉरी इंडिया में बोल रहा हूं, जो एशिया में ट्रांसफॉर्मिंग यानी कि जो लाइफ और सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म करने के लिए जो वर्क किया जा रहा है उसके लिए ये अवार्ड हर साल दिया जाता है। ठीक है, 2020 को छोड़कर हर साल दिया जाता है। 2020 में नहीं दिए गए थे, जैसा मैंने आपको बताया, due to COVID nineteen pandemic. Okay, and this award was established by the trustees of the Rockefeller Brothers Fund. ये याद रखिएगा, रॉकफेलर ब्रदर्स फंड के ट्रस्टी के द्वारा इस अवार्ड को दिया जाता है, एस्टैब्लिश किया गया। ठीक है, और ये जो कंपनी है यानी कि ये जो फंड है, ये जो ट्रस्ट है, ये New York city based trust है। ठीक है, जो फिलीपींस गवर्नमेंट के साथ मिलकर इस अवार्ड को कन्फर करती है या प्रेजेंट करती है। Okay, and also the Roman Magsaysay, Ramon Magsaysay Award Foundation gives the prize to Asian individuals, Asian individuals जो अलग-अलग फील्ड में काम करते हैं, like outstanding contribution in government services, public service, community leadership, journalism, literature and creative communi-, uh, communication arts, peace and international understanding and emergent leadership. ठीक है, ये कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जिसमें, अ, Ramon Magsaysay अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, जैसा मैंने आपको पहले बताया, ये एनुअली इसको प्रेजेंट किया जाता है, हर साल थर्टी फर्स्ट अगस्त को इसे अनाउंस किया जाता है। और ये थर्टी फर्स्ट अगस्त Ramon Magsaysay का बर्थ एनिवर्सरी भी है। ठीक है, थर्टी फर्स्ट अगस्त को रा-, अ, Ramon Magsaysay का बर्थ एनिवर्सरी भी है, इसीलिए इसी दिन ये अवार्ड दिया जाता है। अब थोड़ा सा और इसका बैकग्राउंड 2021 के बारे में आपने जान लिया, किनको किनको मिला, 2020 के बारे में भी जाना। आपको याद होगा 2021 के current affairs का क्वेश्चन पेपर कि जो गांधी पीस प्राइज वाला मैटर था, तो गांधी पीस प्राइज से नॉर्मली current affairs का क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई 2020-21 में किनको मिला गांधी पीस प्राइज। ठीक है, चलो ठीक है, दो लोगों को साथ में 2019 और 2020 के लिए साथ में कन्फर किया गया था, तो 2019 का भी पूछा जा सकता है। लेकिन आपको शायद याद होगा कि उसमें पूछा गया था कि 2014 में किसे दिया गया था। ठीक है, तो इन सारे इस टाइप के क्वेश्चन को समझने के लिए और थोड़ा सा ध्यान में रखने के लिए मैं कोशिश करूंगा कि मैक्सिमम मैं आप लोगों को बताऊं, बट आप लोगों को खुद से भी थोड़ा वर्क करना पड़ेगा। ठीक है, इनिशियली 2019 के बारे में मैं आपको बता देता हूं, इंडिया के जर्नलिस्ट रवीश कुमार को दिया गया था। 5 रिसिपेंट जो थे Ramon Magsaysay अवार्ड के, उसमें से रवीश कुमार को भी दिया गया था। और किस लिए दिया गया था ये award? Harnessing journalism to give voice to the voiceless, इस बेसिस पे रवीश कुमार को दिया गया था ये Ramon Magsaysay अवार्ड 2019। ठीक है, ओके, ये मेन किया गया था कि भाई उनका जो एक प्राइम टाइम आता है प्रोग्राम एनडीटीवी पे, उसके रियल लाइफ रिपोर्टिंग, यानी कि जो ऑर्डिनरी पीपल हैं उनके प्रॉब्लम को फाइंड आउट करके रियल लाइफ रिपोर्टिंग के लिए उनको दिया गया था ये अवार्ड। इसके अलावा और भी बहुत सारे इंडियंस हैं जिनको ये अवार्ड मिल चुका है, जैसे 2006 में अरविंद केजरीवाल को मिला था। अब देखिए इसमें हंसने वाली बात नहीं है, आप ये मत सोचिएगा कि भाई अरविंद केजरीवाल को भी ये अवार्ड मिल सकता है। यस, 2006 में अरविंद केजरीवाल को ये अवार्ड मिला, ठीक है। दो नाइनटीन सिक्सटी फाइव में किरण बेदी, सॉरी जयप्रकाश नारायण को मिला था, किरण बेदी को भी अवार्ड मिल चुका है, ठीक है। टी एम कृष्णा 2016 में इनको मिला, ठीक है। जयप्रकाश नारायण को 1965 में मिला ही। बाबा आत्मे, सॉरी आमटे 1985, विनोबा भावे 1958, वर्गीस कुरियन 1963, मन्ना डे 1966, सत्यजीत रे 1967, आर के लक्ष्मण 1984। आर के लक्ष्मण के बारे में आप जानते हैं, आर के लक्ष्मण एक कार्टूनिस्ट थे, बहुत ही इंडिया के सबसे रिनॉन्ड कार्टूनिस्ट, ठीक है। और मदर टेरेसा 1962। इंडिया से इन सभी लोगों को Ramon Magsaysay Award मिल चुका है और रिसेंटली मतलब लास्टली 2019 में रवीश कुमार को ये अवार्ड मिला है, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट था Ramon Magsaysay Award जो 2021 का भी था, 2020 और 2019 का था। I hope कि टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम वगैरह वाली बातें नहीं होंगी, ठीक है। तो चलिए, अगर कोई इशू कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि हमेशा आप लोगों के लिए current affairs मैं इम्प्रूव करूं हर दिन और अच्छे अच्छे टॉपिक लाऊं। और आपको अगर मुझे कोई सजेशन देना है तो आप प्ले स्टोर पे CLATians आप ऐप डाउनलोड करके वहाँ से आप हमसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, या आप टेलीग्राम पे CLATians सर्च करेंगे तो टेलीग्राम पे CLATians का हमारा चैनल मिलेगा, आप वहां पे भी ज्वाइन करके आप हमें टॉपिक का नाम बता सकते हैं कि कौन से टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है जिस पे मैं current affairs के क्लासेज कंडक्ट कर सकता हूं। चलिए, इसका नोट्स आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा ऐप पे। अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं फिर मैं कल इसी टाइम में। Thank you.